मटके बेचने वाली राजकुमारी। बहुत समय पहले देश के किसी कोने में विक्रम सिंह नाम का एक राजा का शासन हुआ करता था। उसकी एक बहुत सुंदर बेटी थी जिसका नाम था अप्सरा। अप्सरा दिखने में जितनी सुंदर थी उतनी ही अहंकारी भी थी। वो सीधे मुंह किसी से बात तक करना पसंद नहीं करती थी। राजा अपनी बेटी की शादी जल्द करना चाहते थे, लेकिन जो भी राजा या राजकुमार उनके पास विवाह का प्रस्ताव लेकर आते, राजकुमारी अप्सरा उन सब के साथ बहुत ही बुरा व्यवहार कर उन्हें महल से भगा दिया करती। ऐसी ही एक बार राज दरबार में अलग अलग देश के राजा और राजकुमार शादी का प्रस्ताव लेकर राजकुमारी अप्सरा से मिलने आए। उन सभी को देख राजकुमारी अप्सरा हंसते हुए बोली,
<laughs> इनकी नाक तो देखो कितनी मोटी है, बिल्कुल टमाटर जैसी, और ये कितना पतला है, बिल्कुल एक पतली रस्सी जैसा। और इसके शरीर में से तो कितनी गंदी बदबू आ रही है। हाँ, मुझे उल्टी आ जाएगी।
इस तरह राजकुमारी अप्सरा दरबार में मौजूद हर एक का मजाक उड़ाती, चाहे वो राजकुमार हो, राजा हो या फिर धनी व्यापारी। तभी राजकुमारी अप्सरा की नजर पड़ोसी देश से आए राजकुमार तनिष्क पर गई, जिसके सर के बाल बहुत घुंघराले थे।
अरे, इस नमूने पर तो मेरी नजर ही नहीं गई। जरा इसके घुंघराले बाल तो देखो, बिल्कुल झाड़ू की तरह लग रहे हैं। <laughs> तुम अपने बाल हमें दे दो, हमारी दासियों के काम आएंगे महल की साफ सफाई करने में। <laughs>
राजकुमारी अप्सरा की बात सुन राजा विक्रम सिंह को बहुत गुस्सा आया और वो बोले,
राजकुमारी खामोश हो जाइए, तुमने सारी सीमाएं आज पार कर ली। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ उपस्थित मेहमानों की निंदा करने की? इसलिए अब मैं घोषणा करता हूँ, कल सुबह होते ही सबसे पहले जो मुझे महल के दरवाजे पर दिखाई देगा उसी से तुम्हारा विवाह होगा, चाहे वो राजा हो या भिखारी।
पर पिताजी, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते।
अब तुम अपने कक्ष में जा सकती हो, हमें और भी काम है। आप सभी अतिथियों से राजकुमारी की ओर से मैं माफी मांगता हूँ।
राजकुमारी अप्सरा पैर पटकते हुए अपने कक्ष में चली गई। अगली सुबह राजा विक्रम सिंह बड़े ही बेसब्री से महल के दरवाजे पर टकटकी लगा इंतजार करने लगा। तभी एक गरीब आदमी ठेले में कई सारे मटके लिए महल के सामने से गुजर रहा था, जिसका नाम था गोविंद। राजा ने फौरन सैनिकों को आदेश दिया और गोविंद को फौरन दरबार में बुलवाया ताकि वो राजकुमारी अप्सरा का विवाह उससे कर सके। वो आदमी ये बात जानकर बहुत खुश था, पर राजकुमारी अप्सरा रोने लगी और शादी करने से इनकार कर दिया।
पिताजी, मैं ये शादी किसी कीमत पर नहीं करूंगी।
तुम्हें ये शादी करनी ही पड़ेगी, ये मेरी आज्ञा है। अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो सदा के लिए तुम्हारा इस महल से रिश्ता टूट जाएगा और हम भूल जाएंगे कि तुम हमारी बेटी हो।
राजकुमारी अप्सरा ने दुखी होकर राजा की बात मान ली। राजा ने दोनों का राज दरबार में ही विवाह करवाया। विवाह संपन्न होने के बाद राजा विक्रम सिंह राजकुमारी अप्सरा को विदा करते हुए बोला,
अब तुम अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करो, यही मेरा आशीर्वाद है। जाओ और अपने पति के साथ खुशी खुशी रहना।
ये कहकर राजा विक्रम सिंह ने राजकुमारी अप्सरा को गरीब आदमी गोविंद के साथ खाली हाथ विदा किया। वो मन ही मन अपनी किस्मत को कोसने लगी।
पता नहीं अब मेरा जीवन इस गरीब मटके वाले के साथ कैसे बीतेगा।
कुछ कहा आपने?
वैसे तुम्हारा घर है कहाँ? मेरे महल जितना बड़ा तो होगा ना?
मेरा घर पड़ोसी राज्य में है। मेरा घर आपके महल जितना बड़ा नहीं है, पर आप आराम से रह सकती हैं।
वैसे पड़ोसी राज्य के राजकुमार का क्या नाम है?
उनका नाम है राजकुमार तनिष्क। आपको नहीं पता राजकुमारी, हम कुछ ही देर में उनके राज्य की सीमा पर पहुंचने वाले हैं।
काफी लंबी यात्रा करने के बाद दोनों राज्य की सीमा पर पहुंच गए। सीमा पर पहुंचते ही राजकुमारी को एक बहुत सुंदर घाटी दिखाई दी।
अरे वाह, कितनी सुंदर घाटी है। ऐसी घाटी तो मैंने पहले कभी नहीं देखी।
ये घाटी राजकुमार तनिष्क की है।
ओह अच्छा,
फिर दोनों थोड़ी दूर और चले, तभी उन्हें रंग बिरंगे फूलों से भरा हुआ बगीचा दिखाई दिया।
ये बगीचा तो सचमुच बहुत ही सुंदर है। क्या ये भी राजकुमार तनिष्क का है?
हाँ, ये भी उन्हीं का बगीचा है।
काश मेरी शादी राजकुमार तनिष्क से हुई होती तो मैं।
आप क्या कह रही हैं?
कुछ नहीं। अब तुम्हारा घर और कितनी दूर है?
बस थोड़ी दूर, हमारा घर आने ही वाला है।
कुछ दूरी चलने पर एक भव्य महल दिखाई दिया, जिसे देख राजकुमारी अप्सरा की आंखें चमक उठी।
ओह, ये महल तो हमारे महल से भी कितना बड़ा और शानदार है। मेरी तो नजरें ही नहीं हट रही।
ये राजकुमार तनिष्क का महल है।
अच्छा, काश मैं एक बार राजकुमार तनिष्क से मिल पाती।
आपकी मुलाकात एक दिन जरूर होगी राजकुमार तनिष्क से। चलिए, शाम होने वाली है, हमें घर जल्दी पहुंचना है।
कुछ देर बाद गोविंद राजकुमारी अप्सरा को लेकर महल से दूर एक छोटे से कस्बे में ले गया, जिसे देख मुंह बनाते हुए राजकुमारी बोली,
ये क्या, तुम यहाँ रहते हो? कितनी गंदी जगह है।
अब जैसा भी है, यही मेरा प्यारा सा घर है। वो देखिए, वो रहा सामने।
सामने घास फूस की छोटी सी झोपड़ी देखकर राजकुमारी चिल्ला उठी।
पर ये घर तो बहुत ही छोटा है और टूटा फूटा भी, मैं यहाँ कैसे रह सकूंगी?
तुम्हें अब यही रहना पड़ेगा, क्योंकि तुम मेरी पत्नी हो और मैं तुम्हारा पति। और हाँ, इस घर में हम दोनों के अलावा और कोई नहीं है, इसलिए हमें अपना काम खुद करना होगा।
पर मैंने कभी कोई काम नहीं किया, सब महल की दासियां ही करती थी।
कोई बात नहीं, धीरे धीरे सीख जाओगी।
इतना लंबा सफर तय करने के बाद मुझे बहुत जोरों की भूख लग रही है।
भूख तो मुझे भी लग रही है। रसोई में थोड़े से चावल रखे हुए हैं, जाकर बना लो, फिर मिल बांट कर खाएंगे।
थकी हारी राजकुमारी अप्सरा ने रसोई में जाकर देखा, एक बर्तन में थोड़े बहुत चावल रखे हुए थे।
इन चावलों को बनाते कैसे हैं? मुझे तो कुछ नहीं आता, फिर भी कोशिश करती हूँ।
राजकुमारी अप्सरा ने उन चावलों को तेज आंच पर पकाया, जिस कारण सारे चावल जल गए।
<laughs> सारे चावल तो जल गए, अब मैं क्या खाऊंगी?
क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो और ये बदबू कैसी आ रही है?
सारे चावल जल गए।
अब हम आज क्या खाएंगे? लगता है आज भूखा ही सोना पड़ेगा।
पर मुझे भूखा सोने की आदत नहीं, मेरे लिए कुछ खाने को लाओ।
आप भूल रही हैं, ये आपका महल नहीं और ना मैं आपका दास। पति भूखा रहेगा तो आपको भी भूखा रहना पड़ेगा, समझी? मैं सोने जा रहा हूँ, तुम भी जल्दी से सो जाओ। सुबह उठकर घर की साफ सफाई और भी काम करने हैं।
राजकुमारी अप्सरा रोते हुए खाली पेट ही सो गई। अगली सुबह,
तुम अभी तक सो रही हो, जल्दी उठो, घर कितना गंदा पड़ा है, साफ सफाई में जुट जाओ।
राजकुमारी अप्सरा आंख मलते हुए उठी।
सुबह हो गई क्या? मुझे थोड़ी देर और सोना है, मेरी नींद अभी पूरी नहीं हुई।
लगता है आप भूल गई, ये आपका महल नहीं है। फौरन उठकर घर का काम करो, मैं तब तक बाजार में बेचने के लिए मटके बनाता हूँ।
राजकुमारी अप्सरा बेमन उठी और घर की साफ सफाई में जुट गई।
<coughs> कितनी धूल मिट्टी है यहाँ, उफ, मेरी किस्मत में ये गरीब मटके वाला ही लिखा था।
ये कहते हुए राजकुमारी अप्सरा अपनी किस्मत को कोसने लगी। कुछ देर बाद,
ये तुमने कैसी साफ सफाई किया है? चारों तरफ गंदगी फैली पड़ी हुई है। पता नहीं तुम कब एक कुशल पत्नी होने के तौर तरीके सीखोगी। हाँ, मैं मटके बेचने बाजार जा रहा हूँ, मेरे आने तक घर की सफाई अच्छी तरह से हो जानी चाहिए। ये तुम्हारा राजमहल नहीं है कि दास दासियां तुम्हारे यहाँ सेवा करने आएंगे।
ये कहते हुए गोविंद मटके बेचने बाजार की ओर चल पड़ा। जब वो दोपहर को वापस लौटा तो उसने देखा राजकुमारी अप्सरा सो रही थी।
अरे ये क्या, तुम सो रही हो? आज मुझे मटके बेचकर कुछ पैसे मिले हैं, मैं उन पैसों से थोड़े बहुत चावल और दाल लाया हूँ। जल्दी से इन्हें बना लो, बहुत भूख लगी है। इस बार खाना जला मत देना, बड़ी मुश्किल से खाने का जुगाड़ हुआ है।
राजकुमारी अप्सरा ने इस बार खाना तो बनाया, लेकिन बिल्कुल बेस्वाद। गोविंद ने जैसे ही वो खाना खाया वो गुस्से से बोला,
छी, खाने में इतना नमक कौन डालता है? मुझसे तो खाना खाए भी नहीं जा रहा। तुम्हें तो घर का एक भी काम ढंग से करना नहीं आता। भगवान मुझे किस बात की सजा दे रहा है।
राजकुमारी अप्सरा ने जब खाना चखा तो उससे भी खाया नहीं गया। जैसे तैसे वो दिन भी गुजर गया। फिर अगली सुबह गोविंद मिट्टी के ढेर सारे मटके बनाकर राजकुमारी से बोला,
आज से तुम मटके बेचने बाजार जाओगी, घर का एक भी काम तो तुमसे होता नहीं।
ये तुम क्या कह रहे हो? मैं ये काम नहीं कर सकती।
तुम्हें ये काम करना पड़ेगा, क्योंकि तुम अब राजकुमारी नहीं मेरी पत्नी हो। तुम्हें बाकी का जीवन मेरे साथ गुजारना है, इसलिए जैसा मैं कहता हूँ वैसा करो।
राजकुमारी अप्सरा उदास मन ठेले में कई सारे मटके लेकर बाजार की ओर चल पड़ी। बाजार पहुंचकर उसने सड़क किनारे दुकान लगाई। उसकी सुंदरता के कारण बहुत से लोग उससे मिट्टी के मटके खरीदने लगे। अब उसकी अच्छी खासी कमाई होने लगी। इतना ही नहीं, घर आकर राजकुमारी अप्सरा खाना बनाना, घर की साफ सफाई भी करती। घर और बाहर का काम कर वो बहुत थक जाती और दुखी होकर अपने पिता को याद करती। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए।
फिर एक दिन राजकुमारी अप्सरा सड़क किनारे बैठकर मटके बेच रही थी। तभी अचानक एक नकाबपोश घुड़सवार बाजार में आया और सारे मिट्टी के मटके नष्ट कर वहां से चला गया। ये देख राजकुमारी अप्सरा का दिल टूट गया और वो फूट फूट कर रोने लगी।
<laughs> अब मैं क्या करूं? मेरे पति को पता चलेगा तो वो मुझ पर बहुत गुस्सा करेगा। अब मेरा क्या होगा?
फिर वो रोते रोते घर पहुंची और पति गोविंद को सारी बात बताई। सारी बात सुन गोविंद गुस्से से बोला,
तुम कितनी बेवकूफ हो, तुम्हें किसने कहा था सड़क किनारे दुकान लगाने की? सारी गलती तुम्हारी है।
राजकुमारी अप्सरा को बहुत बुरा लगा और वो बिना कुछ कहे दुखी होकर वहां से चली गई। चलते हुए वो महल के समीप पहुंच गई। महल फूलों से सजा हुआ था, चारों तरफ खुशी का माहौल था। ये देख राजकुमारी अप्सरा को बड़ी हैरानी हुई। उसने महल के बाहर खड़े सैनिक से पूछा,
क्या महल में कोई उत्सव का आयोजन हो रहा है?
आज राजकुमार तनिष्क का विवाह समारोह है, क्या तुम्हें पता नहीं?
क्या राजकुमार तनिष्क का विवाह होने जा रहा है?
हाँ, तुम भी शादी समारोह में आ सकती हो क्योंकि राजकुमार तनिष्क ने पूरे राज्य को दावत दी है। बस कुछ ही देर में विवाह समारोह शुरू होने वाला है।
आज मुझे राजकुमार तनिष्क को देखने का मौका मिलेगा।
राजकुमारी अप्सरा राजकुमार तनिष्क को एक बार देखना चाहती थी। वो उत्सुकतापूर्ण हॉल में पहुंची जहां कई सारे मेहमान पहले से ही मौजूद थे। वहां सब हंसने लगे और उसका मजाक उड़ाने लगे। वो वही मेहमान थे जिनकी बेइज्जती कुछ दिन पहले उसने अपने दरबार में किया था, जब वो शादी का प्रस्ताव लेकर आए थे।
मुझे बहुत दुख है, मैंने आप सबकी इतनी बेइज्जती की। मुझे मेरा सबक मिल गया है, कृपया कर मुझे माफ कर दीजिए।
राजकुमारी अप्सरा दुखी होकर वहां से जाने लगी। तभी पीछे से आवाज आई,
रुकिए राजकुमारी, कहाँ जा रही हो? आपके बिना विवाह संपन्न कैसे होगा?
आप कौन हैं?
मैं ही राजकुमार तनिष्क हूँ, जिससे आप मिलना चाहती थी।
ओह, तुम तो वही घुंघराले बाल वाले व्यक्ति हो ना जिसका मैंने मजाक उड़ाया था?
हाँ, मैं वही हूँ और मैं ही वही गरीब मटके वाला हूँ जिसने वेश बदलकर तुमसे विवाह किया और इतने दिन तुम्हारे साथ रहा और मैंने ही तुम्हारे मटके नष्ट किए थे। और ये सब मैंने इसलिए किया ताकि मैं तुम्हारा घमंड तोड़ सकूं और मैं तुम्हें एहसास दिला सकूं कि अहंकार मनुष्य का बहुत बड़ा शत्रु होता है। दिल में लोगों के लिए केवल प्यार और सम्मान होना चाहिए, अहंकार नहीं। अब तुमने सबक सीख लिया है।
राजकुमार, मुझे माफ कर दो, मुझे इतना घमंड नहीं करना चाहिए था, मैं घमंड में अंधी हो गई थी।
राजकुमारी अप्सरा को अपने किए पर पछतावा होते देख हॉल में मौजूद पिता राजा विक्रम सिंह भी बहुत खुश थे। राजकुमार तनिष्क ने खुशी खुशी राजकुमारी अप्सरा का हाथ थामा। उसी वक्त बड़े ही धूमधाम से उनका विवाह हुआ और वो हमेशा के लिए राजी खुशी रहने लगी।
भिखारन को मिला जादुई घाघरा।
बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में अनीता नाम की एक भिखारन रहा करती थी। अनीता का इस दुनिया में कोई ना था। अनीता एक टूटी फूटी झोपड़ी में रहती थी। सुबह होते ही अनीता गांव में भीख मांगने निकल जाती थी। उसको लोगों से जो भी रूखा सूखा खाना मिलता था वो खुशी से खा लेती थी और दोपहर को थक हार कर अपनी टूटी फूटी झोपड़ी में आकर सो जाती थी। दिन का जो खाना बचता था उसको वो शाम को खाती थी और अगर कभी कभार खाना नहीं होता था तो वो भूखी ही सो जाती थी। इसी तरह की जिंदगी जीते जीते अनीता की उम्र 60 साल की हो गई। उसके चेहरे की सारी झुर्रियां लटक गई थी और वो डंडे के सहारे चला करती थी। उसको तो अब खाने को भी कुछ नहीं मिलता था।
हे भगवान, मैं क्या करूं? पहले तो जैसे तैसे मेरा मांग कर गुजारा चल रहा था, लेकिन अब तो कोई खाना भी नहीं देता है।
तभी उसके दिमाग में एक तरकीब आई।
क्यों ना मैं जंगल में जाकर फल तोड़कर खा लूं और अपना पेट भर लूं।
इतना सोचकर अनीता गांव के पास वाले जंगल में जाती है। वो वहां जाकर देखती है कि दूर दूर तक सूखा होने के कारण वहां पर कोई फल फूल नहीं है। थक हार कर अनीता एक सूखे पेड़ के नीचे बैठ गई। शाम हो गई, अनीता अभी भी उस पेड़ के नीचे बैठी थी।
हे भगवान, आज तक मैंने किसी को कोई दुख नहीं पहुंचाया, कोई बुरा काम नहीं किया, बल्कि जो रूखा सूखा मिला वही खा लिया। लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि भूख और प्यास के कारण मैं अपना दम यहीं तोड़ दूंगी।
अनीता इतना सोच ही रही थी कि तभी अनीता के पास एक घायल चिड़िया आकर गिर जाती है। अनीता देखती है कि उसके पीछे एक खूंखार चील पड़ी है, इसलिए अनीता ने अपनी लाठी से चील को वहां से भगा दिया। उसके बाद अनीता ने नन्ही सी चिड़िया को अपने हाथों में उठाया और अपनी पुरानी सी बोतल में से एक बूंद पानी उस चिड़िया के मुंह में डाल दी। चिड़िया के मुंह में पानी की बूंद जाते ही उसने अपनी आंखें खोल दी और वो चिड़िया अचानक से एक परी के रूप में बदल गई और बोली, अरे अनीता, तुम कितनी अच्छी हो। इतने बुरे हालात होते हुए भी तुमने अपनी अच्छाई नहीं छोड़ी और मुझे बचा लिया। तुम्हें पता है, वो चील हमारे दुश्मन राज्य के शैतान लोक का राजा था, जो चील के रूप में मुझे खा जाना चाहता था, और मैं परी लोक की राजकुमारी अनामिका हूँ। मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हुई, इसलिए तुम मुझसे जो मांगोगी मैं तुम्हें दूंगी। इसके बाद अनीता सोच में पड़ गई।
अगर मैं कहती हूँ मेरे को पेट भर खाना चाहिए तो सिर्फ मेरी भूख मिटेगी। क्यों ना मैं परी रानी से कहूँ कि मेरे गांव को बंजर होने से बचा ले और मेरे गांव को फिर से हरा भरा कर दे, ताकि गांव वाले भी परेशान ना रहे और मैं भी।
और मैं भी गांव वालों से खाना मांगू तो मुझे भी खाना मिल जाए। हाँ, ये ठीक है, इस तरह मेरा गांव भी बच जाएगा और मैं भी।
इसके बाद अनीता ने अपनी सोच के अनुसार परी को सारी बात बताई। इसके बाद परी अनीता की अच्छी नीयत और दयालुता को देखकर बहुत खुश हुई और बोली, अनीता, तुम सच में बहुत दयालु हो। तुमने अपने लिए कुछ ना मांगकर दूसरों के बारे में भी सोचा। इतना कहकर परी अपने जादू से एक जादुई घाघरा प्रकट करती है। अनीता, मैं तुमको ये जादुई घाघरा देती हूँ। इस घाघरा को पहनते ही तुम संसार की सबसे सुंदर औरत बन जाओगी और तुम्हारे पास खुशी की सारी चीजें होंगी, किसी भी चीज की कमी नहीं होगी। लेकिन इस घाघरा को उतारते ही तुम वापस बूढ़ी हो जाओगी। अब तुम अपनी जिंदगी को खूबसूरती से जियो। इतना कहकर परी वहां से चली गई। परी के जाने के बाद अनीता सोचने लगी,
परी रानी भी बड़ी अजीब है, भला मैं इस उम्र में संसार की सबसे सुंदर औरत बनकर क्या करूंगी। चलो फिर भी देखती हूँ कि क्या जादू करती है ये घाघरा।
इतना सोचकर अनीता वो जादुई घाघरा पहन लेती है। घाघरा पहनते ही चमत्कार हो गया। अनीता एक सुंदर लड़की में बदल गई और उसके चारों तरफ सेविकाएं थीं जो उसकी सुरक्षा करने के लिए थीं। अनीता पूरी तरह से बदल चुकी थी। अब अनीता भूल चुकी थी कि वो एक 60 साल की भिखारन बुढ़िया है। थोड़ी देर बाद वो अपनी टूटी फूटी झोपड़ी की तरफ चल पड़ी। जैसे ही अनीता अपनी टूटी फूटी झोपड़ी के पास पहुंचती है तो वो देखती है कि उसकी टूटी फूटी झोपड़ी एक आलीशान महल में बदल चुकी है और महल के बाहर बहुत सारे लोग भी खड़े हुए थे।
अरे ये महल किसका है? यहाँ तो हमारे गांव की बूढ़ी भिखारन रहती थी ना।
हाँ, लगता है वो बूढ़ी भिखारन ने ये जगह एक राजकुमारी को दे दी है, तभी तो यहाँ पर इतना बड़ा महल बना है।
उस दिन से अनीता अपने आलीशान महल में रहने लगी। उसकी सुंदरता के चर्चे दूर दूर तक फैल गए थे और गांव में रहने वाले सभी पुरुष अनीता से विवाह करने के लिए उत्सुक हो गए। लेकिन अनीता हमेशा विवाह करने से इनकार कर देती थी। और एक दिन किसी नगर के राजा अशोक राज के बेटे राजकुमार लक्ष्य ने अनीता के सामने शादी का प्रस्ताव रखा, जिस प्रस्ताव को अनीता मना ना कर पाई और अनीता का विवाह राजकुमार लक्ष्य से हो गया। विवाह होने के बाद अनीता को डर था कि किसी को पता न चल जाए कि वो गांव की बूढ़ी भिखारन है।
अगर किसी को पता चल गया कि मैं गांव की बूढ़ी भिखारिन हूँ तो मुझे बहुत बड़ी सजा मिलेगी।
लेकिन हो भी क्या सकता था, विवाह हो चुका था और अनीता रानी की तरह महल में रहा करती थी। अनीता अपनी जादुई घाघरा सिर्फ नहाते समय ही उतारती थी और उसने अपनी सभी दासियों को ये आदेश दे रखा था कि
अगर जब मैं स्नान कर रही हूँ तो दूर दूर तक कोई भी इंसान मेरे स्नान की जगह पर ना आए, और अगर कोई उस समय वहाँ पर आ गया तो उसको सीधा मृत्यु दंड मिलेगा।
दासियों को अनीता की ये बात समझ नहीं आई, लेकिन दासियां अनीता के कहने पर ही सब काम करती थीं। लेकिन एक दिन महल में एक बच्ची खेल रही थी। वो बच्ची खेलते खेलते अनीता के स्नान वाली जगह पर पहुंच जाती है। छोटी बच्ची को अनीता का जादुई घाघरा दिखाई देता है।
ये घाघरा तो बड़ा ही सुंदर है और बहुत चमक भी रहा है। क्यों ना मैं ये घाघरा महारानी के कमरे में रख दूं, क्योंकि इतना महंगा घाघरा उन्हीं का हो सकता है।
इतना सोचकर छोटी बच्ची उस घाघरा को उठाकर अनीता के कमरे में रख देती है। थोड़ी देर बाद अनीता स्नान करके जैसे ही बाहर आती है तो देखती है उसका घाघरा वहाँ पर मौजूद नहीं है और अनीता का शरीर इस समय पूरा बूढ़ा था और वो बहुत ही बदसूरत नजर आ रही थी। उसने अपना जादुई घाघरा ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसको अपना जादुई घाघरा कहीं नहीं मिला, इसलिए वो मजबूरन अपने कमरे में ऐसे ही बदसूरत रूप में आ गई। अनीता देखती है कि वो घाघरा उसके कमरे में ही रखा है। जैसे ही अनीता उस घाघरा को पहनने लगी, तभी वो छोटी बच्ची अनीता को देख लेती है और जोर जोर से चिल्लाने लगती है।
दासियों, जल्दी देखो, महारानी के कमरे में कौन घुस गया। देखो ये कितनी खतरनाक औरत है जो बिना डरे महारानी के घाघरे को पहन रही है। जल्दी आओ।
उस छोटी बच्ची की आवाज सुनकर सारी दासियां कमरे में आ जाती हैं और अनीता को देखकर घबरा जाती हैं। कौन हो तुम और हमारी महारानी कहाँ पर है? बताओ तुमने क्या करा हमारी महारानी के साथ? अगर तुम नहीं बताओगी तो हमारे महाराज तुम्हें मृत्यु दंड देंगे। अनीता को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। उसने सबको समझाने की बहुत कोशिश की कि वही महारानी है, लेकिन कोई भी उसकी एक ना माना और राजा ने उसको महारानी का कातिल समझकर मृत्यु दंड दिया और बोला,
मृत्यु से पहले सबकी एक इच्छा पूरी की जाती है। वैसे तो तुमने महापाप किया है, लेकिन फिर भी हम अपने न्याय के ऊपर कोई आरोप नहीं लगने देंगे। बताओ तुम्हारी आखिरी इच्छा क्या है?
महाराज, मेरी आखिरी इच्छा ये है कि मैं एक बार महारानी के कक्ष में जाऊं।
राजा ने अनीता की इच्छा को मान लिया और महारानी के कक्ष में छुड़वा दिया। कक्ष में पहुंचते ही सबसे पहले अनीता ने उस जादुई घाघरा को पहन लिया। जादुई घाघरा को पहनते ही अनीता फिर से बहुत ही सुंदर बन गई और बाहर आकर सिपाही से बोली,
अब मुझे लेकर महाराज के पास चलो।
सिपाही अनीता को देखकर हैरान हो गए और बोले,
महारानी की जय हो, महारानी की जय हो। महारानी जी, वो दुष्ट जादूगरनी कहाँ गई? लगता है मृत्यु दंड के डर से उसने आपको वापस महारानी बना दिया है।
राजा अनीता को वापस देखकर बहुत खुश हुआ।
महारानी, आपको वापस देखकर मैं बहुत प्रसन्न हूँ। अब वो जादूगरनी बेकार में भाग गई। अगर वो आपके साथ वापस बाहर आती तो मैं उसकी सजा माफ कर देता।
उस दिन के बाद से अनीता उस महल में हंसी खुशी रहने लगी।
रात में चांद की चोरी। चंदनपुर गांव में चुनमुन अपनी बूढ़ी दादी के साथ रहती थी। जब चुनमुन बहुत छोटी थी तब उसके माता-पिता की एक सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। चुनमुन मंद बुद्धि थी। सभी गांव वाले उसका मजाक उड़ाया करते थे। चुनमुन की इस आदत से उसकी दादी बहुत परेशान रहा करती थी। एक सुबह, चुनमुन बेटी, बाजार जाकर मेरे लिए एक सुई लेकर आओ, मुझे कपड़े सिलने हैं। और हाँ, जरा ध्यान से लाना सुई, रास्ते में कहीं गिरा मत देना। चुनमुन बाजार जाकर एक सुई खरीद लेती है, पर आते वक्त धूप इतनी ज्यादा हो रही थी, तभी रास्ते में उसे एक बैलगाड़ी वाला मिला जो गाय के लिए घास फूस ले जा रहा था। उसने बैलगाड़ी वाले से घर तक छोड़ने के लिए कहा।
ठीक है ठीक है, पर पीछे मेरी गाय बकरियों का चारा रखा है, संभाल के बैठना।
चुनमुन बैलगाड़ी में बैठ गई। ये सुई इतनी छोटी है कि अगर उबड़ खाबड़ रास्ते में गिर गई तो मिलेगी नहीं। क्यों ना मैं सुई को चारे की गठरी में फंसा दूं। चुनमुन ने सुई को गठरी में फंसा दी। कुछ देर में चुनमुन अपने घर पहुंच गई। अरे बिटिया, तू आ गई, ला दे सुई। अरे दादी, सुई तो बैलगाड़ी में ही रह गई। कैसे रह गई? चुनमुन ने दादी को सारी बात बताते हुए कहा, तुमने ही कहा था संभाल के लाना, और मेरी क्या गलती है? हे भगवान, इसे सद्बुद्धि कब दोगे या ये ऐसे ही डब्बा गोल रहेगी? इसका बाप इतना समझदार था, उसका बस चलता तो आसमान से चांद तारे भी तोड़ कर ले आता। और एक ये है, एक नंबर की पगलेट, क्या होगा इसका मेरे मरने के बाद? दादी, तुम क्या मुझे बेवकूफ समझती हो? और रही बात चांद लाने की, तो देखना एक दिन मैं भी चांद लाकर दिखाऊंगी। इतना बोलकर गुस्से से चुनमुन वहाँ से चली गई। हे भगवान, देखो इस पगलेट को, मैंने चांद तोड़कर लाने की बात कही तो सच में चांद लाने की बात करने लगी। भगवान सद्बुद्धि दे इसे। चुनमुन बगीचे में जाकर एक पेड़ की छांव में बैठ गई। सब लोग मुझे बेवकूफ समझते हैं, इन्हें नहीं पता कि मैं कितनी इंटेलिजेंट हूँ। अब चांद लाकर दिखाना ही पड़ेगा। चुनमुन दिन रात आसमान से चांद लाने की तरकीब सोचने लगी। वैसे तो आसमान बहुत ऊंचा है, मैं चांद पर कैसे जाऊंगी? अगर मैं सीढ़ियाँ बनाऊं और उस पर चल के चांद तक जाऊं तो हाँ, यही एक तरीका है चांद तक पहुंचने का। दिन बीते, महीने निकले और फिर कुछ साल। अब चुनमुन 18 साल की हो चुकी थी और इन कुछ सालों में चुनमुन ने बहुत बड़ी सीढ़ियों का जीना बनाया जो कि सीधा आसमान तक जा रहा था। ये देख गांव वाले बोले।
अरे ये लड़की पागल तो नहीं हो गई है? अरे इतनी सयानी हो गई है और ऐसी बचकाने हरकतें कर रही है।
उसी गांव में राजू अपनी पत्नी सीमा के साथ रहता था। एक दिन सीमा गुस्से से बोली, अजी मुझे कुछ नहीं सुनना। शादी से पहले तो कहते थी कि मेरे लिए कुछ भी कर सकते हो, चांद तारे तक तोड़कर ला सकते हो, अब कहाँ गए वो सारे वादे?
अरे भाग्यवान, वो तो हर लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को ऐसे ही डायलॉग मारकर पटाता है।
अच्छा, वो सब झूठ था। मुझे करवा चौथ पर चांद मेरे हाथ में चाहिए।
अरे यार, मुझे क्या पता था ये बेवकूफ प्यार मोहब्बत की बातें को सच मान बैठ जाएगी। अब मैं इसके लिए चांद कहाँ से लाऊं?
परेशान राजू बड़बड़ाता हुआ घर से बाहर निकला। तभी उसे चुनमुन का जीना दिखता है। उसके दिमाग में एक तरकीब आया और वो चुनमुन के घर के बाहर ही छुप गया। रात होते ही चुनमुन के सो जाने के बाद वो जीने पर चढ़ने लगा। सैकड़ों सीढ़ियां चढ़ने के बाद राजू आसमान तक पहुंच गया
बाप रे बाप, कितनी गहराई है नीचे। अरे बाप रे,
और कुछ ही देर में सीढ़ियां चढ़ते हुए राजू चांद तक पहुंच गया।
आखिरकार मैं चांद तक आ ही गया।
राजू चांद को आसमान से लेकर जमीन पर आ गया और चुपचाप अपने घर की कोठरी में छुपाकर रख दिया। अगली रात को जब चांद नहीं निकला तो सब लोग हैरान परेशान हो गए।
अरे आज चांद क्यों नहीं निकला? कैसी वीरान रात लग रही है बिना चांद के। भाई आज बादल भी तो कितने छाए हैं आसमान में, शायद बादलों में ही छुप गया होगा चांद।
ऐसे ही कुछ दिन निकल गए। फिर करवा चौथ का दिन आया। सारी औरतें तैयार होकर चांद के निकलने का इंतजार कर रही थी। अरे ये चांद कब निकलेगा? कितनी भूख लग रही है बहनों, मुझे तो लगता है रोज की तरह चांद आज भी नहीं निकलेगा। इधर सीमा ने घर में तांडव मचा रखा था। कहाँ है चांद? मैं आज भूखे रह जाऊंगी, पर जब तक चांद मेरे हाथ में नहीं आएगा मैं कुछ नहीं खाऊंगी।
अरे भाग्यवान, धीरे बोलो धीरे, मेरे पास तुम्हारे लिए एक तोहफा है, जरा आंख बंद करो।
राजू सीमा को आंख बंद करवाकर कोठरी में ले गया।
अब खोलो अपनी आंखें।
जैसे ही सीमा ने अपनी आंखें खोली तो चांद को अपने सामने देख खुशी से नाचने लगी। अरे वाह, आप तो सच में चांद की चोरी कर लाए मेरे लिए। आप मुझसे इतना प्यार करते हो।
पर तुम ये बात किसी को बताना नहीं, वरना गांव वाले मुझे चिता पर लेटा देंगे, समझी? और तू विधवा हो जाएगी।
यहाँ सीमा साक्षात चांद की पूजा कर व्रत खोलती है और वहाँ सारी गांव की औरतें अभी भी चांद की झलक पाने का इंतजार कर रही थी। अब गांव वाले परेशान होने लगे।
वैसे सोचने वाली बात है, कुछ दिनों से चांद क्यों नहीं निकल रहा? बादल इतने दिनों तक छाए नहीं रहते। अब तो करवा चौथ के साथ साथ पूर्णिमा भी है, चांद का निकलना तो स्वाभाविक है। गांव वालों, मुझे लगता है किसी ने चांद की चोरी की है। चांद की चोरी? अरे भाइयों, लगता है ये चुनमुन का ही काम है। वही कितने सालों से जीना बना रही थी, हम सबको लग रहा था वह मजाक था, और देखो उसने ही चांद की चोरी की है।
चलो उसके घर चलते हैं उसे सबक सिखाने।
सारे गांव वाले मिलकर चुनमुन के घर पहुँचे। अरे नाशपेटी चुनमुन, तूने तो सच में ही चांद चुरा लिया। गांव की सारी औरतें भूखी प्यासी चांद निकलने का इंतजार कर रही है। पर मैंने चांद नहीं चुराया है। मैं चांद चुराने जाती उससे पहले ही चांद निकलना ही बंद हो गया। गांव की सारी औरतें चुनमुन को भला बुरा कहकर वहां से चली गई। अब बस यही दिन देखना बाकी रह गया था। चांद भी भला कोई चुराने की चीज है। पूरे संसार में अंधेरा पड़ा हुआ है, औरतें व्रत खोलने को बैठी है। पूरे गांव में मेरी नाक कटवा दी। दूर हो जा मेरी नजरों से। चुनमुन सबके सवालों से परेशान होकर एक सुनसान जगह पर जाकर बैठ गई। आखिर ये किया किसने? मुझसे पहले कौन गया होगा चांद चुराने? बहुत सोचने के बाद चुनमुन टहलते हुए घर वापस आ रही थी। तभी उसे एक घर से बहुत तेज प्रकाश आता दिखाई दिया। अरे अरे, इतना तेज प्रकाश, चलो चलकर देखती हूँ आखिर माजरा क्या है। चुनमुन जैसे ही उस घर की तरफ बढ़ी, उसे राजू की पत्नी सीमा की बातें सुनाई देने लगी। सुनो जी, अगर हम चांद को बेचेंगे तो हम मालामाल हो जाएंगे। अच्छा, अब मैं समझी, जीना बनाने में इतने साल मेहनत मैंने की और चांद इसके कब्जे में है। अब तो कुछ करना पड़ेगा। राजू एक बहुत बड़े सेठ से चांद बेचने की बात करता है। इससे पहले कि राजू चांद को बेच पाता, तभी सही मौका देखकर चुनमुन ने राजू के घर से चांद को चुरा लिया। चांद का आकार अमावस्या आते आते गायब हो जाएगा। इससे पहले कि अब कोई घटना घटे, क्यों ना इसका फायदा उठाया जाए। चुनमुन चांद को अपने कमरे में रख लेती है। अरे कलमुही, ये चांद तेरे पास कैसे आया? मतलब गांव वाले सही कह रहे थे। चुनमुन ने अपनी दादी को सारी बात बताई। राजू चांद को ढूंढते ढूंढते चुनमुन के घर जा पहुंचा और चुनमुन की सारी बातें सुन ली।
यही सही मौका है, गांव वाले पहले ही चुनमुन से नाराज हैं, क्यों ना आग में घी डाला जाए। <laughs>
राजू शोर मचाकर गांव वालों को इकट्ठा करने लगा।
अरे गांव वालों, सुनो सुनो, चांद का पता लग गया। चुनमुन और उसकी दादी ने मिलके चांद की चोरी की है।
देखो दादी, इन गांव वालों ने हमेशा ही मेरा मजाक बनाया है, आज भी मुझ पर गलत इल्जाम लगा रहे हैं। दादी चलो मेरे साथ, हम इस गांव में अब नहीं रहेंगे। सारे गांव वाले गुस्से में चुनमुन के घर पहुँचे। गांव वालों को आता देख चुनमुन अपनी दादी का हाथ पकड़कर फटाफट से जीने पर चढ़ गई और चांद पर पहुंचकर जीने को ऊपर खींचकर चांद पर रख लिया ताकि कोई गांव वाला चांद पर ना आ पाए। अब चांद आसमान में चमकने लगा और चुनमुन अपनी दादी के साथ वही चांद पर खुशी खुशी रहने लगी।